House of the fucking Dragons. Dude, मेरे को ये पता नहीं था कि Game of Throne season eight के बाद मैं game of thrones का जो पूरा जो यूनिवर्स जो उन्होंने बनाया है, मैं इसमें कभी भी इंटरेस्ट लूँगा। बिकॉज़ भाई season eight Game of Thrones का, तुम मानो या ना मानो, इट वाज शिट। लाइक उससे घटिया चीज़ आज तक मैंने नहीं देखी है। बिकॉज़ ऑब्वियसली आपकी एक्सपेक्टेशन कहाँ है, because you are talking about Game of Thrones. Game of Thrones भाई दुनिया का सबसे बड़ा शो है और उसका लास्ट सीजन और इतना घटिया, राइट। एंड उसके बाद आई वाज लाइक, हाँ ये न्यूज़ आ रही थी, क्या पता कोई prequel आए, ऐसी सीक्वल भी आ सकता है, कुछ ऐसी ऐसी न्यूज़ आ रही थी। सो या तो मेरे को लगा मेरे को नहीं देखना अभी ये चीज़, मेरे को game of thrones से रिलेटेड कुछ भी नहीं देखना है, बिकॉज आपने अपनी ज़िंदगी के इतने साल वेस्ट कर दिए एक चीज़ के ऊपर। आ, सारी वीडियोस देखी कि कौन कौन सी थ्योरी है, क्या हो सकता है, जॉन स्नो के साथ क्या होगा, नाइट किंग के साथ क्या होगा, लाइक इतना आपने अपना दिमाग खर्च किया है इस चीज़ के ऊपर। और season eight, like season eight was so disappointing. So मैंने उसी वक्त एक बना लिया था कि मेरे को नहीं game of thrones के कुछ भी यूनिवर्स है उसमें जाना ही नहीं है, मेरे को देखना ही नहीं है, मैं इंटरेस्टेड ही नहीं हूँ। बट बट न्यूज़ आती है कि prequel आ रहा है, राइट, और prequel आ भी गया and everyone was saying that it is so good. Like मेरा भाई मेरे को फ़ोन करके बोलता, भाई तू देख एक बार, तू देख। मेरा दिल नहीं मान रहा था, ठीक है, मेरा दिल बोल रहा था कि यार मत देख मत देख, तू खपा देगा अपने जीवन के आठ साल ऐसे ही, साले आठ दस सीज़न आ गए, आप पूरे दस साल वेस्ट हो गए उसमें, है ना। और आपको नहीं पता है that it is going to be shit और not, because Game of Throne के साथ भी यही था, आपको नहीं पता था, राइट। आपको ऑब्वियसली ये लग रहा था कि यार इतना अच्छा सीज़न है, इतना अच्छा टीवी सीरीज़ है, ऑब्वियसली डिसअपॉइंट नहीं करेंगे, बट उन्होंने किया, राइट। तो इसमें भी मेरे को लग रहा था यार क्या पता अभी सही बना रहे हैं, क्या पता बाद में साले ऐसी झंड मार दें, इतनी रेड पीट दें इस सीरीज़ की। सो या तो I was little sceptical, but peer pressure में आके लोगों के रिव्यू सुन के, राइट, मेरे आसपास जो लोग थे वो भी बोल रहे थे देख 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 देख। सो मैंने देखा and dude I was blown away. First episode से ही, मतलब game of thrones जब भी आप देखना शुरू करते हो तो पाँच छः एपिसोड लगते हैं to be like completely hooked, but इस बार एपिसोड वन से ही लाइक यू आर जस्ट आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, आगे क्या होगा। एंड एपिसोड टू, अभी मैंने देखा episode two, dude it's even better. मतलब मेरे को ये लग रहा था यार मैं क्यों देख रहा हूँ ये, मतलब मेरे को मज़ा आ रहा है, मेरे को अच्छा लग रहा है, I am getting goosebumps, right.
और मेरे दिमाग में ये चल रहा है यार तू खपाएगा अपने आठ साल, फिर से खपाएगा, राइट। आई नो कि लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं, ये आई एम डी बी में भी बहुत टॉप की रेटिंग में आने वाली है और इसके अराउंड सारे वीडियोस भी बनेंगी, थ्योरीज भी बनेंगी, कंस्पिरेसी और ये सब स्टार्ट हो जाएंगी कि, अ, ये कौन सा कैरेक्टर इससे कनेक्ट करता है, ये कैरेक्टर उससे कनेक्ट करता है। तो ना इसमें ना मैं इतना घुस जाऊँगा ना कि मेरी एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएगी बहुत ऊपर, राइट। और मैं वो करना नहीं चाहता इस बार। बट क्या कर सकते हैं डूड, इसके कैरेक्टर्स भी, अगर आप कैरेक्टर्स की बात करो, that Daemon guy, right, Daemon Targaryen, dude he is the next Joffrey. उसका फेस पूरा लगता है कि नेगेटिव कैरेक्टर है। एंड, एंड जिस तरीके से सेकंड एपिसोड में वो और जो, अ, किंग का हैंड होता है उसके बीच में कुछ कॉन्फ्लिक्ट होता है, वो सीन इतना ज़्यादा सस्पेंस वाला है, इतना ज़्यादा थ्रिलिंग सीन है, राइट। एंड ड्रैगन आता है पीछे से, like the scene is so good. और वो डेमन आदमी यार, वो, वो, वो इतनी सही एक्टिंग कर रहा है उसमें, like it just shows that this series is going to be epic. So yeah I am like excited but I am a bit nervous, क्योंकि यार अगर इन्होंने इतना हाई कर दिया, इतनी एक्सपेक्टेशन सबकी पहले ही हाई कर देंगे और फिर इन्होंने हमारी गांड मार ली पिछली बार की तरह, यार मैं ना झेल नहीं पाऊँगा। बिकॉज यार इसके आठ दस सीज़न तो होंगे ही होंगे, ठीक है, और मैं ना वो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि यार इतने साल वेट करके आपको कुछ ऐसा देखने को मिले जो कि आपका रिएक्शन ऐसा लगे। बस यही था, हो गया, ख़त्म। लाइक मैं स्क्रीन में देखता रह गया, लाइक मैंने उसके कभी भी एंड क्रेडिट्स देखे नहीं थे, ठीक है। एंड आई वाज लाइक ये हुआ क्या, ये मैंने देखा क्या अभी तक, ऐसे तो एंड नहीं हो सकता है। इतनी सारी मैंने वीडियोस देखी थी, इतनी सारी मैंने इतने सालों से मैं थ्योरीज देख रहा था यार, इतनी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग थ्योरीज हैं, इतना सब कुछ है, ठीक है। और डिस्कशन होती थी यार भाइयों के बीच में, बहनों के बीच में, दोस्तों के बीच में कि यार क्या होगा, क्या आगे क्या होगा, आगे क्या होगा। And I was like end credit देखते देखते आई वाज लाइक हो गया, ख़त्म। सो या तो मेरे को इसमें भी लाइक मैं तो ये बोल रहा हूँ ना हो यार ऐसा, इसमें भी यार थोड़ा अच्छा सा टाइम लगा ले, थोड़ी एंडिंग लिख ले अच्छी सी। I guess George R R Martin जिसने game of thrones की बुक लिखी है वो भी, अ, इसमें इन्वॉल्व है इस सीरीज़ की राइटिंग में, स्क्रीन प्ले में। तो या मेरे को ये लग रहा है कि क्या पता वैसी चीज़ें ना हो। और मैंने ये भी सुना है game of thrones के जो क्रिएटर्स थे पहले, उन्होंने जल्दी जल्दी में बनाया सब चीज़ें बिकॉज़ उनका कोई और प्रोजेक्ट था, उनको उसमें काम करना था। Like they really needed to complete the story of Game of Thrones और उनको कोई और प्रोजेक्ट में जाना था। ठीक है, हटाओ मारो गोली, सब पूरे दुनिया को साइमल्टेनियसली इन लोगों ने ऐसा डिसअपॉइंट किया था उस वक्त। लेकिन कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। और ये दो एपिसोड ने मेरे को फिर से इस यूनिवर्स में खींच दिया है। So I hope I hope that it will be good and yeah let's wait and watch.